गलत। पतंग की गति टू डी गति होती है। कैसी गति होती है? टू डी। जब तक पतंग कंट्रोल में है तब तक टू डी है, और कंट्रोल से बाहर गई कहीं भी गिर सकती है तो वो थ्री डी हो जाएगी। हाँ भाई देखो, पतंग की गति जो होती है, पतंग अगर उड़ रही है तो ये टू डी होगी। कारण क्या है इसमें? चूंकि एक्सटर्नल फोर्स, चूंकि एक्सटर्नल जो फोर्स है ना वो जीरो नहीं है, कंट्रोल में है आपके। उड़ तो हवा में रही है, पहला स्टेटमेंट सही है, लेकिन एक्सटर्नल फोर्स जीरो नहीं है, इसलिए कैसी रहेगी? टू डी रहेगी। अब आपसे बात करें पतंग का गिरना, पतंग का गिरना होगा थ्री डी मोशन, क्योंकि पतंग का गिरना इसमें है तो एयर में, एंड एक्सटर्नल फोर्स भी जीरो।